नमस्कार दोस्तों, मैं Muni Vikrant Sharma Aadhar ICS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। UPPCS 2014 pre examination general studies paper one का डिस्कशन हम आपके साथ कर रहे हैं। इसको हमने पोर्शंस में डिवाइड किया हुआ है ताकि आपको पढ़ने में सुविधा रहे। History, geography, polity, economy, science, tech के पोर्शंस हम आपके साथ डिस्कस 2014 के कर चुके हैं। आज हम Enviornment के पोर्शन को आपके सामने लेकर आए हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस Enviornment से 2014 में पूछे गए थे। कंपैरेटिव स्टडीज भी प्लेलिस्ट के माध्यम से आप कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जो 14 प्रश्न कुल Enviornment से इसमें आए थे इस पेपर में। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? सुनहरे लंगूर विलुप्त प्राय, मरुस्थलीय बिल्ली <coughs> विलुप्त प्राय, हूलोक गिबन विलुप्त प्राय, एशियाई जंगली कुत्ते असुरक्षित। जो इस क्वेश्चन में जो आंसर सुमेलित नहीं है वो दो ऑप्शंस हैं, एक ऑप्शन है बी और एक ऑप्शन है डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है? दोबारा सुनिए, निम्नलिखित में से कौन एक किसी प्रजाति के विलोपन के लिए उत्तरदायी नहीं है? ए ऑप्शन व्यापक निच कर्मता, बड़े आकार वाला शरीर, संकुचित निच कर्मता या आनुवंशिक भिन्नता की कमी। तो इसका राइट आंसर होगा ए, व्यापक निच। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से धनी स्थान है। तो भारत में जैव विविधता के लिए कौन सा स्थान फेमस है? पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, थार रेगिस्तान या बंगाल की खाड़ी? राइट ऑप्शन होगा ए, पश्चिमी घाट। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए वनांतर्गत क्षेत्रफल कितना होना चाहिए? कुल क्षेत्रफल का कितने परसेंट पर वन होने चाहिए अगर पर्यावरण का संतुलन बनाए रखना है? ऑप्शंस हैं दस परसेंट, तेईस परसेंट, तैंतीस परसेंट या तिरपन परसेंट। राइट आंसर होगा सी, तैंतीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को, 21 अप्रैल को, 25 दिसंबर को या 30 जनवरी को? राइट आंसर होगा ए, 16 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन इसके बाद देखते हैं, ग्रीन मफलर, ये आ चुका है दो तीन बार क्वेश्चन। ग्रीन मफलर संबंधित है मृदा प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण या जल प्रदूषण। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी, ध्वनि प्रदूषण से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक विश्व का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र है? निम्नलिखित में से कौन एक विश्व का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र है? ऑप्शंस हैं समुद्र, घास के मैदान, वन या पर्वत। राइट आंसर होगा ए, समुद्र।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मीथेन गैस उत्पादन करने वाला क्षेत्र कौन सा है इनमें से? कौन सा क्षेत्र खेत मीथेन गैस का उत्पादन करता है? गेहूं के खेत, धान के खेत, कपास के खेत या मूंगफली के खेत? राइट आंसर होगा बी, धान के खेत। अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ? दोबारा सुनिए, निम्नलिखित में से कब पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ? उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ नब्बे या उन्नीस सौ इक्यानवे होगा यहाँ अगले ऑप्शन में। राइट आंसर होगा बी, उन्नीस सौ छियासी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीय प्रदूषक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक द्वितीय प्रदूषक नहीं है? P A N, smoke, sulphur dioxide या ओजोन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, सल्फर डाइऑक्साइड। ये प्राथमिक प्रदूषक है, ना कि द्वितीय प्रदूषक। नेक्स्ट, <clears throat> सूर्य से आने वाले हानिकारक पराबैंगनी विकिरण के कारण हो सकता है क्या? कौन सा रोग? यकृत कैंसर, मस्तिष्क कैंसर, मुखीय कैंसर या त्वचीय कैंसर। इसका राइट आंसर है डी, त्वचीय cancer. Next question, ozone biosphere को बचाती है किस प्रकार की किरणों से? चार ऑप्शन है, इंफ्रारेड किरणों से, अल्ट्रावायलेट किरणों से, एक्स किरणों से या गामा किरणों से। राइट आंसर होगा बी, अल्ट्रावायलेट किरणों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विघटित प्रदूषक है। तो जैव विघटित प्रदूषक कौन सा है? पारा, वाहित मल, प्लास्टिक या एस्बेस्टस। तो राइट आंसर इसका है वो होगा बी, वाहित मल। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, जैव विविधता का अर्थ है विभिन्न प्रकार के पादप एवं वनस्पति, विभिन्न प्रकार के जंतु, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु या विभिन्न प्रकार के विदेशागत पादप एवं जंतु। तो इसका राइट आंसर होगा सी, एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतु। तो ये सेट आपका कंप्लीट हुआ। चौदह क्वेश्चन थे एनवायरनमेंट से 2014 में जो आए थे। हमारे पैरेलल इसी वीडियोस के साथ साथ झारखंड का जो सेकंड पेपर होता है जेपीएससी का, जिसमें कि झारखंड से संबंधित सौ क्वेश्चन आते हैं, वह क्वेश्चन के सेट भी 25-25 क्वेश्चन के सेट हम आपके लिए प्रस्तुत कर रहे हैं, आपके लिए लेकर आ रहे हैं। उन्हें भी आप देख सकते हैं क्योंकि जेपीएससी भी आने वाला है, काफ़ी महत्वपूर्ण है वह भी आपके लिए। इसके अलावा हमारे वीडियोज़ अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो आप इन्हें लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। कोई भी इशू हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो आज के लिए आपके लिए इतना ही। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। Thanks for watching this video.